तो आज हम बात करने जा रहे हैं VVA Micro Programming में एक attendance का format त्यार करने हैं किसी देखा format कैसे त्यार करते हैं क्योंकि रिपोर्ट्स बगर आटोमेट करना है तो उसमें formatting की जरूत पर जाती है आज हम इसी चीज पर आपके साथ बात्चित करने वाले हैं तो हम इसको double screen कर देते हैं ताकि आपको दीखेगा सबसे पहले तो हम यहां पर देते हैं सब्जेक्ट आरा कि यहां पर में में के एटीटी सबसे पहले एक सीट एड़ सबसे पहले तो मुझे जिस महीने का चाहिए महीना रिगलेर करना ठीक है तो मैं यहां पर चाह रहा हूँ कि मंद इंपुट करे कोई ठीक है तो मैं एक m equal to input box ले लिया और यहां पर बुला कि enter month in dddd ठीक है सर क्या बोलना है क्या बोलना है क्या बोलना है आपकी वाइस पर एक और यह कुपाल जी मैं समझने पा रहा हूँ क्या बोलना है इस महीने का मुझे इंपुट बॉक्स बनाना है उस महीने का input लिया है जब run कोई करेगा तो इसे मैंने कोई run करेगा तो पप पुछेगा तो इसे मैंने यहां पर डाल दिया jam तो यह jam जो है M पर स्कूल हो जाएगा फिर मुझे यहां पर शीट्स और सीट्स के साथ सीट्स डॉट एड करनी है और डॉट नेम इकॉल टू म के साथ तो फालन टूंटीट्टीटू डैस है ठीक है अब ऐसा हो नहींट जिए जैसे रन बनेंगे पुछेगा मैंने यहां पर डाल दिया जैन एंड ओके करूँगा तो यह क्या करेगा जैन 22 का एक नया सीट बना देगा अब सीट बनने के बाद मुझे क्या करना है कि यहां एक टू पर मंद टाइप करना है तो यहां लिखेंगे रेंज a2.value.equal to month ठीक है और फिर range b2.value.equal to m जो उपर लिया हुआ है इसके साथ हमने dash 22 जाल देगे ठीक है फिलाल मैं इन दोनों code को कर देता हूँ dead तो यह बादा सीट सेम नाम का arrow का दिखकत जाएगी ना और m equal to कर देता हूँ jam अब मैं यहां पर run करता हूँ तो आ गया यहां पर पर प्रॉब्लम है कि यह बाईस एक दोजार 22 आ गया है दिखाया ना गलत है न डेट 22 एक दोजार तो मुझे यहां पर क्या करना है हमें लगाना है फर्मूला फॉर्मेट का फॉर्मेट और इसमें हम करते हैं 1-N% हम करते हैं M-2022 एक क्या करेगा जो महीने का में बनाना है उसका फॉर्स्ट देदेगा और इसको हम इस फॉर्मेट में डाल देते हैं अब इसको रॉन करते हैं 1-N-N इसको यहांसर राप करते हैं 22 जिनवरी क्यों आ रहा है अच्छा इसको आप फॉर्मेट में हटा देता हूं यह फॉर्मेट वाला पार्ट हडा देता हूं अब सही है ठीक है अब मुझे इसके ऊपर फॉर्मेट करना है यहां पर रेंज बी टू डॉर्मबर फॉर्मेट एक्वल टू एक्वल टू एन एन एम डाश वाइक वाइक आप देखें यहां कर जैन 22 अब मुझे यहां यहां आ एफाइफ यहां पर चलना है कि एफाइफ में यहां पर रेंज एसेक्स डॉट वैल्यू एक्वल टू स्रियल नंबर फिर यहां पर एसेक्स के बाद बीसेक्स में नेम आएगा नेम उसके बाद इसके बाद इसक्स के अंदर आएगा डिपार्टमेंट ठीक है और यहां पर सी सी नहीं डी डी सेवेन डी सेवेन जो हम अंदी डी सिक्स होगा हाँ डी सिक्स में अज ए आएगा यह जो देट हमने डाला हुआ है पहली तारिक समझ गया है सर यह सब A, B, C 2 हमाची है रहा नहीं तो ऊपर तो ही कर रहा है उपर हेडिंग हो गया ना अब निशे डालेगा निशे कर रहा है ओके डव गई ना यहां पर यहां गया अब मुझे एशिक्स में क्या अभी करना क्या है कि इस पे प्लाउस करके और फिर इसको कॉपी करना है और 31 ले आके पेस करना है समझगे ज़र दिखरा है ज़र इस तरह तो कैसे करें बीवी कोड के ज़र तो यह हम E6 में क्या करेंगे range E6 dot value equal to equal D6 plus 1 ठीक है यहां पर देख दिख दिखेंगे रन करके आ गया अब मुझे D6 E6 को कॉपी करना है कि range E6 dot copy अब मुझे F कहां से जाना है? F6 से जाना है लेकिन कितना जाना है? पहले यह भी तो पता होना चाहिए न सर्थ तो हम क्या करेंगे? days count करेंगे कि जो महीना हम लगा रहे है उस महीने में कितने number of days है? तो दी इक्वल टू हमने यहां डाला application dot worksheet function dot eo month bracket में हम यहां यहां यह जो date बनाया हमने पहली तारीक इसको लिया और यहां पर कॉमा zero कर दिया तो यह क्या आ जाएगा? last date लेकि मुझे date number of date चाहिए तो इसमें date का फॉर्मले के अंदर में इसको डाल देंगे ता जाएगा यह चीज़े मैंने बताई थी आपको सीद वाले जो बताया था सीद का जो हमने प्रजेक्ट किया था उस प्रजेक्ट में अब कॉपी करने के बाद range हमारा का इसा है F6 F6 starting position तो fix है ending position fix नहीं है तो ending position हमने बुला कि F6 से offset 0 row and colon तो यह आपका डी पर जो colon add है उतना ही लेकर जाना है हमको लेकिन हमने यहां पर क्या कर रखा है दो डेट डाल रखा है तो डी माइनस टू कर देते है ठीक है dot paste special समझे तो यह कहां तक पहुंचा यह एक जादा ले लिया मतलब कि दो माइनस में मुझे यहां पर तीन माइनस करने हो अब यहां पर इस सब पूरा पूरा डिलीट करके दुबारा से रन करता हूं अब जो है यहां पर अब एक बार एक अत्ती जनमें तक बना ठीक है सर अब मैं इस पर जैन के जगा पर फैब कर दू तक क्या बनेगा 28 पर बढ़ी तक बनना चाहिए बिल्कुल यह समझ मैं आपको गुपाल जी यह समझ मैं आपको आपको आया सर सुधाकर जी प्रसांद जी तो यह हमने पेस्ट इस पेसल करते है अब अब मुझे उपर टेक्स्ट का फॉर्मल लगाना है यहां पे टेक्स्ट और इसमें करना है डी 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 ताकि संडे आ जाए ठीक है तो हमने यहां पर दिया कि रेंज अब यहां पर प्रॉल्म आगिना कि मुझे फॉर्मले के अंदर भी कि डबल इंवर्ट कमा करना है करना नहीं से तो कैसे हो तो यहां पे डबल इंवर्ट कमा में लिखेंगे तो बहुत प्रिंट करेंगा जीनिवर्ट कुर्ण और फिर मुझे हुआ पास रेंज डी फाइब को क्या करना है कॉपी करना है फिर रेंज डी नहीं ए इसिक्स इफाइब इफाइब से कहां चलना है रेंज इफाइब डॉट आपसेट वन और नहीं जीरो जीरो कॉमा दी माइनस टू माइनस टू क्यों किये क्योंकि इस वाइफ में किये तना इस वाइब से गर रहा है इसे हमने माइनस टू कर दिया डॉट पेस्ट एस्पेश अग्या सर अब मुझे पूरे को सेलेक करके दस तक यहाँ बीस तक इसको क्या करना है पूरे को सेलेक करके इसका बॉर्डर देना है तो यहाँ पर हम लिख रहे हैं रेंज स्टाटी पॉर्ट क्या है A5 अब एंडिंग पॉर्ड हमें पता नहीं है हर दिन अलग-अलग होता है तो रेंज एंडिंग पॉर्ड में क्या करेंगे कि रेंज A5 डॉट अपसेट अब रो जो हो जाएगा हो जाएगा 20 अन कॉलन्ज हो जाएगा D plus क्योंकि यहां से D है न तो 1, 2, 3 I think 3 होनी चाहिए 3 plus कर दिया है dot borders dot line style equal to 1 अब इसको run कीजिए देखें सहीड जा रहा है 25 तक आ गया हाँ 25 तक आ गया और एक बढ़ गया है एक बढ़ गया तो मैं plus 3 नहीं plus 2 करना चाहिए ठीक है समझ गया है इसे बागी इसे बागी फर्मेटिंग तो कर सकते है ना अभी प्रब्लम है यह सर इसनों नाम आम लिखना तो तो सर वो भी तो मिन्हों लगना आएंगे पर बंदोंगा एगर नाम लिखना होता यह सर नाम लिख दीजिए फिक्स है तो यह बार आपको ना लिखना पड़े बट यह चेंजिंग हो रही है दिक्कत है तो कोई बात नहीं है अब इसमें क्या क्या करना है आपको सबसे पहले तो इसको डीदी कर देना है मतलब की दो देट दिखनी चाहिए उसके बाद इसम और भी अपने हिसाब से जो करना चाहिए इसमें कर सकते हैं और यह डेट है हम डेट को हटा देते हैं ठीक है सर और इसको डेट कर देते हैं अब एक कोड आपको हम भेज देते हैं अब आप लोग इसके ऊपर अपना रिसर्च कीजिए और करके मुझे एक्जेक्ट फाइल पे जिए और एक्सेल फाइल पे जिएगा ऐसा नहीं का आप एक्सेलेस फाइल बना के भेज़ दीजिए पीगा परसान जी समाज गया है का आप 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 आप